पंद्रासो प्री लोड़ेट गानो वाला कीपैडफोन, धमाकेदार साउंड के साथ, कारवा मोबाइल सेंस्टिफ स्किन सेंस्टिफ स्किन की देखभाल करना काफे मुश्किल होता है अगर आपकी स्किन भी सेंस्टिफ है, तो कौन-कौन से प्रोडेक्ट है, जो आपकी स्किन को सूट नहीं करेंगे, इसकी जानकारी होना बहुत जरूरी हाँ, घरेलू नुसके आजमाते समय ये खत्रा आपके लिए नहीं है क्योंकि इन नुसकों से कोई भी नुकसान नहीं होता, क्योंकि इसके साइड इफेक्ट नहीं होते तो आईए आपको कुछ उपाय बताते हैं उपाय नमबर एक, सेंस्टिफ स्किन को साफ करने के लिए कैस्टर ओयल और ओलिव ओयल को बराबर मिलाए फिर इस विश्रन को हाथ पर रगड कर गरम करें और चेहरे पर लगाएं इसके बाद कपड़े को गरम पानी में डुबो कर चेहरे पर रखें और जब तक कपड़ा ठंडा ना हो जाए, इसको ऐसे ही नहने दें इसी उपाए को दोबारा दोड़ाएं, सकिन नरम और चमकदार हो जाएगी उपाए नमबर दो, तीन से चार बदाम रात को पानी में भुगो दें सुबह इन भीगे हुए बदामों को आदा कब दूद में मिलाकर पीस लें फिर इस पेस्ट को फ्रिज में रखें, ठंडा करने अब रात को सोने से पहले इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं और सो जाएं अगले दिन सुबह पानी से चेहरा धोले, आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी तो ये थे वो घरे लूब वाएं जिने अपना कर आप अपनी सेंस्टिफ स्किन की देखभाल कर सकती है हमारी तचा बहुती नाजुक और सेंस्टिफ होती है कई बार गलत खाने पीने की वज़े से, कभी दवाई के साइड इफेक्ट के कारण तो कभी बदलते मौसम की वज़े से, या फिर किसी कास्मेटिक के इस्तमाल से स्किन में अलर्जी हो जाती है तो अच्वाल हो जाती है और उसमें खारिश होने लगती है इस समस्था से चुटकारा पाने के लिए हाजिर हैं कुछ घरे लून उसके उपाए नमबर वन विटमिन E ओल में कॉर्ड लिवर ओल मिलाकर रैशिस पर लगाए रात भर इसे यूँ ही छोड़ दें, सुभा तक रैशिस गाइब हो जाएंगी उपाए नमबर दू तुलसी के पत्तों को पीस कर, उसमें काली मिर्च, ओलिव ओल और लहसुन मिलाकर पेस्ट बना ले फिर इस पेस्ट को जहां जहां रैश है, वहां लगाएं, रैश गाइब हो जाएगी ये थे वो दो घरेलू उड़नुस के, जिने अपना कर, आप स्किन रैश से छुटकारा पासकती है स्किन स्पाइलर चेरे पर ये स्किन स्पाइलर होने के, वही कारण है, जिनसे हम अच्छी तना परिचित हैं धूब, धूल, पल्यूशन लेकिन फिक्र ना करें, कुछ घरेलू उपचार आपको फाइदा पहुचा सकते हैं उपाई नमबर एक, दूद में पपीता मिलाकर, उसकी पेस्ट्र बनाकर चेहरे पर लगाए पपीते में एक तरह का एक्जाइमन होता है, जो तूचा से गंदगी निकाल कर चेहरे को साफ करता है दो मिनट तक मालिश करने के बाद चेहरे को धोलें, और इस क्रिया को हफ़ते में दो बार दोराएं तो अच्छा की अच्छी देखभाल के लिए हमारी स्किन को एक अच्छे टॉनिक, क्लिंजर और मॉस्चराइजर की ज़रूरत पढ़ती है टॉनिक को नजर अंदास कर देते हैं जबकि एक अच्छा टॉनिक ही है जो स्किन के मॉस्चिराइजर को स्किन के पोर्ष तक ले जाता है इसके लिए कुछ बहुत असान घरेलू उपाय हैं जिनने अपना कर आप स्किन का टॉनिक घर में ही बना सकते हैं उपाय नमबर एक सफेद सिरके और पानी को मिला कर मिक्स्चर बना ले फिर कॉटन को इस मिक्स्चर में दुबो कर उससे चेहरा और गर्दन को पोश दे ये एक बेहतुरीन स्किन टॉनिक है उपाय नमबर दो चेहरे पर नीबू का रस लगाएं फिर दस मिनट बाद उसे धोले ये सबसे प्रभावशाली तरीका है स्किन को साफ करने का तो ये थे वो कुछ उपाय जिनने अपना कर आप घर में ही स्किन टॉनिक बना सकती है स्ट्रेच मार्क स्ट्रेच मार्क यानि शरीर पर बनी फाइन लाइन्स होती है जो अचानक बजन के बढ़ने या घटने से या फिर प्रेगनेंसी की वज़े से शरीर पर आ जाती है इन स्ट्रेच मार्क को हटाने के लिए बहुत जरूरी है कि आप दिन में आठ से दस गलास पानी पिये क्योंकि शरीर में अगर पानी भरपूर हो तो कोशिकाएं बराबर काम करती हैं और मास पर दबाव नहीं पड़ता जिसके कारण शरीर पर स्ट्रेच मार्क आ जाते हैं आईए हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरेल उपाए जिनें अपना कर आप स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पा सकती हैं उपाए नमबर एक ओलिव ऑईल प्रेगनेंसी में स्ट्रेच मार्क को हटाने के लिए बहुत ही फाइदे मन्त हैं ओलिव आईल को गरम करें और फिर रोजाना दो बार जिन जिन जगाँ पर निशान है वहाँ पर इससे मालिश करें जरूर फाइदा होगा ऐलोवीरा जेल भी स्ट्रेच मार्क मिटाने में काफी काम आता है हर रोज आप एलोवीरा जेल लेकर शरीर के उस हिस्से पर जहाँ जहाँ स्ट्रेच मार्क हैं उससे मालिश करें जल ही स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पड़ जाएगा उपाए नमबर तीर अंडे का सफेद पोर्शन हमारी तवचा के लिए बहुत अच्छा होता है ये शरीर से स्ट्रेच मार्क हटाने के भी काम आ सकता है पहले आप एक कच्छा अंडा लें उसमें से सफेद पोर्शन को अलग करें अब इस सफेद भाग को उन जगाओं पर लगाएं जहां जहां पर स्ट्रेच मार्क हैं फिर इस लेप को सूखने दे सूख जाने के बाद पानी से धोले और इसके बाद इस पर कोई मॉस्चिराइजर लगा दे जल्दी आपको फाइदा नदर आएगा तो ये थे वो को चुपाई जिन्हें अपना कर आप स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पा सकती है आवाज दो हमको हम खो गए सब नींद से जागे सब सो गए मर जाएंगे हम अगर दूर तुम से हो गए आवाज दो हमको हम खो गए कब नींद से जागे कब सो गए मर जाएंगे हम अगर दूर तुम से हो गए आवाज दो हमको हम खो गए तो हमसे तुम से जाएंगे हम निगाहें चार करने लगे हम जिन्दगी से प्यार करने लगे डरते न थे मौत से अब मगर डरने लगे आवाज तो हमको हम खो गए कब नीद से जागे कब सो गए मर जाएंगे हम अगर दूर तुम से हो गए आवाज तो हमको हम खो गए आवाज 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 झाल झाल